नमस्कार, टर्निंग पॉइंट में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। सत्तर सालों तक देश में हुकूमत करने वाली Congress पार्टी की हालत आज ऐसी हो गई है कि वो कुछ राज्यों में भी अपनी सरकार नहीं संभाल पा रही है। तीनों राज्य में BJP से बुरी तरह हारने के बाद अब Congress के पास जिस राज्य में सत्ता है वहां पर भी खतरे के बादल मंडराने लगे हैं, जिसके बाद Congress के लिए नई चुनौती खड़ी हो गई है। एक तरफ जहां BJP अपनी कामयाबी के लिए नए मुकाम हासिल कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ Congress पार्टी की मुसीबतें ही कम होने का नाम नहीं ले रही है। छत्तीसगढ़ में BJP ने सीएम की ताजपोशी कर दी है, तो वहीं मध्य प्रदेश और राजस्थान पर सबकी निगाहें बनी हुई हैं। ऐसे में Congress के लिए नई मुश्किल खड़ी होने से आने वाले लोकसभा चुनाव में काफी गहरा असर पड़ सकता है। कौन सा है वो राज्य जहां पर Congress की सरकार खतरे में आ गई है और किसने किया है ये दावा, हमारे खास शो में आपको सब कुछ बताते हैं।
खतरे में Congress की Karnataka सरकार, क्या Karnataka में गिरेगी सरकार? पूर्व मुख्यमंत्री के दावे से मचा बवाल, क्या Karnataka में चलेगा ऑपरेशन लोटस?
क्या Congress के नेताओं में अब ईमानदारी नहीं बची है या फिर Congress के नेताओं को Congress के आलाकमान पर भरोसा नहीं है? दरअसल ये सवाल इसीलिए उठ रहे हैं क्योंकि Karnataka में Congress सरकार पर खतरे के बादल मंडराने लगे हैं, क्योंकि एक ऐसा दावा पूर्व मुख्यमंत्री ने कर दिया है जिससे Congress के आलाकमान की नींद तोड़ ही गई है। साथ ही कई तरह के सवाल भी खड़े हो रहे हैं कि क्या Congress अब सरकार चलाने में समर्थ नहीं है? क्या Congress के पास अब वो रणनीति नहीं बची है जिससे लोग उस पर भरोसा करें? दरअसल Karnataka में सरकार बने हुए Congress को अभी ज्यादा वक्त नहीं हुआ है। अभी तक शायद जीत का जश्न ही कहीं मना जा रहा हो, लेकिन उसकी खुशियां अब ज्यादा दिनों तक नहीं रहने वाली। ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, ये कहना है Karnataka के पूर्व मुख्यमंत्री HD Kumaraswamy का। दरअसल Karnataka में Congress की सरकार गिर सकती है, ऐसा दावा किया है Janata Dal Secular के नेता HD Kumaraswamy ने। Karnataka के पूर्व मुख्यमंत्री के इस दावे के बाद Congress पार्टी में हड़कंप मच गया है और Congress आलाकमान सदमे में आ गया है कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। अगर Karnataka में Congress की सरकार गिर जाती है तो Congress के हाथ पूरी तरह से खाली हो जाएंगे। दरअसल राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री ने 10 दिसंबर को ये बड़ा दावा किया कि Karnataka में Congress सरकार के एक प्रभावशाली Congress मंत्री 50 से 60 विधायकों के साथ पार्टी छोड़ सकते हैं और भाजपा का दामन थाम सकते हैं।
जैसे ही पूर्व मुख्यमंत्री ने दावा किया, Congress के एक बड़े नेता अपने दर्जनों विधायकों के साथ पार्टी छोड़ सकते हैं, तो सियासी गलियारों में खलबली मच गई और BJP भी पूरी तरह से एक्टिव मोड में आ गई। दरअसल मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जेडीएस नेता ने कहा कि
Karnataka में Congress सरकार में सब कुछ ठीक नहीं है। मुझे नहीं लगता कि ये सरकार कब गिरेगी। एक प्रभावशाली मंत्री अपने खिलाफ मुकदमों से बचने के लिए बेताब है। केंद्र ने उनके खिलाफ ऐसे मुकदमे दर्ज किए हैं जिनमें बचने की कोई संभावना नहीं है।
HD Kumaraswamy ने कहा है कि प्रदेश में महाराष्ट्र की तरह कुछ भी हो सकता है। जब उनसे उस प्रभावशाली नेता का नाम पूछा गया तो उन्होंने बस इतना इशारा किया कि छोटे नेताओं से ऐसे कदम की उम्मीद नहीं की जा सकती, केवल प्रभावशाली नेता ही ये कदम उठाएंगे। यानी Karnataka Congress में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है और Congress में बड़ी बगावत देखने को मिल सकती है, जिससे पार्टी को बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। आपको यहाँ पर यह भी बात बता दें कि इससे पहले भी कुमारस्वामी ने Karnataka की स्थिर सरकार को लेकर टिप्पणी की थी। उन्होंने 5 दिसंबर को भी कहा था कि इस देश में अब स्थिति यह है कि हर कोई महसूस करता है कि एक स्थिर सरकार की आवश्यकता है। मुझे लगता है कि 5 राज्यों के चुनाव में लोगों का मन ऐसा ही था। इस समय हमें स्थिर सरकार और स्थिर नेतृत्व की आवश्यकता है और इसी कारण से हम एनडीए में शामिल हुए हैं। यानी ये पहली बार नहीं है जब HD Kumaraswamy ने Karnataka में Congress की सरकार को लेकर बयान दिया हो। इससे पहले भी वो Karnataka में Congress सरकार पर निशाना साध चुके हैं, लेकिन इस बार उन्होंने जो दावा किया है वो सीधे तौर पर सरकार के गिरने का है और साथ ही ये भी साफ कर दिया है कि कोई भी छोटा नेता ये नहीं कर सकता, इसको करने के लिए बड़ा नेता ही हिम्मत दिखा सकता है और ऐसा होने वाला है। जिसके बाद सियासी घमासान शुरू हो चुका है, जो कहां जाकर थमेगा ये देखना काफी दिलचस्प होगा।
BJP MLA भी कर चुके हैं दावा।
Karnataka में जब से Congress की सरकार बनी है तब से ही उसको लेकर कई तरह के दावे किए जा रहे हैं। Karnataka में सरकार गिरने का दावा करने वाले पूर्व मुख्यमंत्री पहले इंसान नहीं हैं। अभी हाल ही में BJP के विधायक ने भी Karnataka सरकार को लेकर अपने बयान से सनसनी मचा दी थी। दरअसल भारतीय जनता पार्टी के विधायक और पूर्व मंत्री Ramesh Jarkiholi ने 30 अक्टूबर को अपने दावे से सबको चौंका दिया था और कहा था कि Karnataka में Congress नित सरकार महाराष्ट्र की तरह गिर सकती है। हालांकि उन्होंने Congress के इस आरोप को खारिज कर दिया कि सरकार को गिरने के लिए BJP 2019 जैसा ऑपरेशन लोटस में जुटी हुई है, लेकिन उनके दावे के बाद से ही Congress में खलबली मच गई थी। उन्होंने कहा कि Karnataka में Congress नीत सरकार को किसी बाहरी के बजाय अंदर से ही खतरा है और सरकार के गिरने के लिए उप मुख्यमंत्री DK Shivakumar एंड कंपनी जिम्मेदार होगी। उन्होंने Congress के इस आरोप को खारिज कर दिया कि 2019 में Janata Dal Secular Congress गठबंधन सरकार को गिराने वाले एक बार फिर सक्रिय हो गए हैं और सत्तारूढ़ पार्टी के विधायकों को रिश्वत की पेशकश कर रहे हैं।
BJP ने नहीं की ऑपरेशन लोटस की बात।
जारकीहोली पूर्व में Congress से जुड़े थे और चार साल पहले गठबंधन सरकार के गिरने में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका देखी गई। उन्होंने कहा कि BJP ने कभी भी ऑपरेशन लोटस के बारे में बात नहीं की है। इसके बजाय उप मुख्यमंत्री DK Shivakumar की ड्रामा कंपनी इस बारे में बात कर रही है। जारकीहोली ने एक संवाददाता सम्मेलन में कहा था कि ये DK Shivakumar की ड्रामा कंपनी है जो ऑपरेशन लोटस और 50 करोड़ रुपए की रिश्वत के बारे में बात कर रही है। हम BJP के लोग कभी भी ऑपरेशन लोटस के बारे में बात नहीं करते और ना ही ऐसा करेंगे।
Congress का गढ़ा शब्द है ऑपरेशन लोटस।
ऑपरेशन लोटस के बारे में उन्होंने साफ तौर पर कहा कि ऑपरेशन लोटस Congress का गढ़ा हुआ शब्द है जो निर्वाचित सरकार को गिराने की BJP की कथित साजिश को बयां करता है। जारकीहोली ने कहा था कि जब तक DK Shivakumar राजनीति में है, ये सरकार खतरे में है। विपक्ष में रहने पर वो अलग व्यवहार करते हैं और जब सत्ता में होते हैं तो अलग व्यवहार करते हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि मेरे पास जो जानकारी है वो ये है कि DK Shivakumar की बेलगावी कंपनी के कारण ये सरकार गिर जाएगी। अगर ये सरकार गिरी तो ऐसा महाराष्ट्र की तरह ही होगा, ऐसा हो सकता है।
DK Shivakumar की तानाशाही के खिलाफ की थी बगावत।
BJP के विधायक जारकीहोली ने कहा कि हमने DK Shivakumar की तानाशाही रवैये की वजह से बगावत करते हुए सरकार गिरा दी। हम कभी भी सिद्धारमैया या मल्लिकार्जुन खड़गे के खिलाफ नहीं थे। हमने DK Shivakumar का विरोध किया। आज DK Shivakumar के समर्थक जो भी कहें, लेकिन उनके दावों का कोई आधार नहीं है। मांड्या के विधायक और शिवकुमार के वफादार रवि गौड़ा गनीगा ने दावा किया था कि जिन लोगों ने अतीत में सरकार को अस्थिर करने की कोशिश की थी, वो एक बार फिर मौजूदा सरकार को गिराने की कोशिश में सक्रिय है। लेकिन उनके दावे पर BJP के विधायक ने पलटवार करते हुए उन्हें ही पार्टी के अंदर की कमियों को गिना दिया था, जिससे Congress की बोलती बंद हो गई थी। अब एक बार फिर से Congress की Karnataka सरकार गिरने के दावे से सियासी गलियारों में हलचल तेज हो गई है और दावा किया जा रहा है कि Congress की सरकार अब गिरने ही वाली है। अब देखना होगा कि जो दावे किए जा रहे हैं Congress की सरकार को लेकर, उसमें कितनी सच्चाई है और क्या Karnataka की सरकार वाकई गिरेगी। टर्निंग पॉइंट में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।